तो आज इस वीडियो के अंदर हम आपको बताएंगे, आज इस वीडियो के अंदर हम आपको सिखाएंगे, अगर आप अपने mobile phone के navigation बटन को हाइड करना चाहते हैं, जैसे कि आपको यहां पर देखने को मिल रहा होगा हमारा रिसेंट बटन, हमारा ये home button, हमारा ये back button. तो अगर आप इसे छुपाना चाहते हैं, यानी कि इसे आप हाइड करना चाहते हैं और बिना बटन के आप यूज करना चाहते हैं, जैसे अगर आप इस तरह से यहाँ पर इस तरह से सिलेक्ट करेंगे तो आपका बैक हो जाएगा। यहाँ पर आप इस तरह से यहाँ पर नीचे की तरफ आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपका home button निकल आएगा, यानी कि आपका menu button निकल आएगा। तो अगर आप इसे हाइड करना चाहते हैं तो आप कैसे हाइड कर सकते हैं, कैसे आपका बटन ये गायब होगा, तो आप इस वीडियो को ध्यान से देख लीजिए, तभी आपको पता चलेगा कि mobile phone के अंदर back button को, home button को, menu button को, यानी कि navigation बटन को हाइड कैसे करते हैं, उन्हें कैसे छुपाते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले आपको अपने mobile phone के अंदर सेटिंग ओपन करना पड़ेगा। जैसे हम यहाँ पर अपना सेटिंग ओपन करेंगे, जैसे आप सेटिंग ओपन करेंगे आपके सामने इस तरह का सेटिंग निकल के आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको मिल जाएगा सर्च बार, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि आपको सर्च करना है navigation bar. जैसे आप यहाँ पर सर्च करेंगे navigation bar तो आपके सामने ये सेटिंग निकल के आ जाएगा। जैसे हम यहाँ पर सर्च करेंगे तो हमारे सामने ये सेटिंग आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको करना है क्या है, navigation bar पर क्लिक कर देना है, ये मिल जाएगा आपको navigation bar. अगर आपको navigation bar पर क्लिक करने से आपका सेटिंग नहीं आता है या आपको सर्च करने पर ये सेटिंग नहीं आता है तो ये सेटिंग आपको डिस्प्ले के अंदर मिल सकता है। यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा डिस्प्ले, तो डिस्प्ले को आपको ओपन करना है, डिस्प्ले सेटिंग को, वहां पर आपको ये मिल जाएगा, या आपको एडिशनल सेटिंग में मिल जाएगा, या आपको मैनेजमेंट सेटिंग के अंदर मिल जाएगा, आपको देख लेना है। उसके बाद आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक कर देंगे, क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर नीचे आएंगे तो हमारे फोन के अंदर यहाँ पर ये मिल जाए हमारा navigation bar, हम इस पर क्लिक करेंगे। जैसे हम इस पर क्लिक कर देंगे हमारे सामने इस तरह का पेज यहाँ पर आ जाएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारे सामने आ रहा है यहाँ पर बटन और यहाँ पर आज आ रहा है हमारा स्वाइप गेस्चर, यानी कि अगर आप स्वाइप करके यूज करना चाहते हैं तो आप इस तरह से यूज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको एग्जांपल दिखाया जा रहा है, यहाँ पर ट्यूटोरियल आप देख सकते हैं। अगर आपने, अगर आप इस बटन को चूज करेंगे तो आपको कुछ इस तरह का यहाँ पर करना पड़ेगा, यानी कि इस तरह से आपको सिलेक्ट करना पड़ा। तो आप जैसे, जैसे आप इस तरह से सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद आपका बैक हो जाएगा। जैसे हम यहाँ पर आपको दिखाते हैं, इस पर हम क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सबसे नीचे हमारा जो बटन है वो यहाँ पर गायब हो चुका है, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। अब अगर आप बैक करना चाहते हैं तो यहाँ पर जो आपको बताया जा रहा है उस तरीके से आप बैक कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप सिलेक्ट करेंगे तो आपका बैक होगा। यहाँ पर आप लॉन्ग प्रेस करेंगे तो आपका यहाँ पर रिसेंट निकल कर आएगा। जैसे हम यहाँ पर इस पर इस तरह से लॉन्ग प्रेस करेंगे तो यहाँ पर रिसेंट आ चुका है। तो ऐसे आप यहाँ पर अपनी बटन को हाइड कर सकते हैं। जैसे हम यहाँ पर जैसे home button पे आते हैं और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारा back button या रिसेंट बटन या home button हमारा सारा का सारा गायब हो चुका है। तो ये है आसान तरीका जहां से आप अपने navigation बटन को हाइड कर सकते हैं और उन्हें आप आसानी से छुपा सकते हैं। अगर आप इसे चेंज करना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे।
यानी कि इसका आप गेस्चर चेंज करना चाहते हैं, कुछ और रखना चाहते हैं, तो आप मोर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप मोर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको एक और गेस्चर मिल जाएगा सबसे ऊपर। तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का गेस्चर मिल जाएगा। यहाँ पर आपको मिल जाएंगे तीन गेस्चर। अगर आप ये वाला चूज करेंगे तो आपको तीन गेस्चर आ जाएंगे, बटन हाइड हो जाएंगे, आपके सामने गेस्चर आ जाएंगे। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पर बटन भी शो हो रहा है। इस तरह से ये गेस्चर आपके काम करेंगे। तो ये है आसान तरीका जहां से अपने mobile phone के अंदर अपना back button, home button और menu button को आप हाइड कर सकते हैं, अपने navigation बटन को आप हाइड कर सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही।